हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार। अफ्रीका में स्थिति खराब है। यह स्टेटमेंट अपने आप में बहुत ही छोटा है उस स्थिति के समक्ष जो कि अभी आपको मैं बताने वाला हूं अफ्रीका में निर्मित हुई है। वो देश जिन्होंने कभी अपने राष्ट्रीय उद्यानों में जिन जीवों को सुरक्षा प्रदान की थी ताकि उनकी संख्या को बढ़ाया जा सके, आज उन देशों के द्वारा उन जीवों के मांस के लिए उन्हें किल करने का आदेश दिया गया। और कंडीशन तो यहां तक कि खराब है कि वो जंगली जीव जिनका संरक्षण किया जाने के लिए यूएन के द्वारा इवन फंड प्रोवाइड करा जा रहा था, उस फंड को अभी देशों के द्वारा उपयोग करा जाएगा वास्तविकता में अपने देश के लोगों को खाना उपलब्ध कराने में। कंडीशन इतनी खराब है कि नामीबिया जैसे कई देशों ने अपने देश में राष्ट्रीय आपात की घोषणा करी, जो कि किसी युद्ध के कारण नहीं, किसी जंग के कारण नहीं, वास्तविकता में भूखमरी के कारण है। मिलियंस ऑफ लोग अफ्रीका में अभी 2024 के वर्ष में सूखे का सामना कर रहे हैं और ये जो कंडीशन है, ये कंडीशन बीते कुछ माह में बेहद ही खराब हो चुकी है। पीछे यहां देख पाएंगे कि नामीबिया एक देश है अफ्रीका का, वहां पर खाद्य सुरक्षा के कारण वास्तविकता में 1.4 मिलियन लोग जो है वो इस स्तर तक पहुंच चुके हैं जहां खाना ना होने के कारण मृत्यु जैसी स्थितियां निर्मित हो रही हैं। इवन आप जरा इस इमेज को ध्यान से देखिए, ये image vulture and a little girl. इस इमेज में जो भयावह स्थिति पिक्चराइज की गई थी, जहां यह बताया गया कि एक जो तथाकथित तौर पर हमें आज भी नहीं पता कि यह इमेज जो इतनी ज्यादा फेमस हुई थी, जिसने वास्तविकता में अफ्रीका के अंदर जो भयावह सूखे पड़ते हैं उसकी स्थिति को विश्व जगत के सामने उजागर करा, इनके फोटोग्राफर को वास्तविकता में नेशनल लेवल पर, इंटरनेशनल लेवल पर कई अवार्ड्स दिए गए, पर आज भी हमें नहीं पता कि ये इमेज में दिखाई गई जो बच्चा है वो पुरुष अर्थात मेल या फीमेल है, पर यह इमेज वास्तविक स्थिति दर्शा रही है आज भी अफ्रीका की। ये इमेज लगभग लगभग 1993 के आसपास खींची गई थी और आज अभी 2024 अर्थात बीते 30 सालों में मानव ने विकास के क्रम में टेलीफोन से मोबाइल तक का और एक सामान्य से रडार से सैटेलाइट तक की यात्रा की, but Africa is still facing famine.
अफ्रीका आज भी भुखमरी को फेस कर रहा है। आज के इस वीडियो में इस बारे में चर्चा करेंगे कि एग्जैक्टली क्या रीजन रहे वो अफ्रीका के, जो आज के समय अफ्रीका के इन देशों को इस भयावह स्थिति का सामना करना पड़ रहा है। चलिए मैं चर्चा को स्टार्ट करूं, उसके पहले ध्यान दीजिए StudyIQ के जो प्रीमियम प्रतिज्ञा प्लस बैचेस हैं ग्रेट इंडियन सेल के तहत, ये बैचेस आज की तारीख अर्थात थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त तक अपने मिनिमम प्राइस पर अवेलेबल हैं। अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं करा है तो बेशक आज आप मिनिमम प्राइस पर ज्वाइन कर सकते हैं। भूगोल वैकल्पिक अर्थात ज्योग्राफी ऑप्शन के बैचेस में भी आज की डेट तक एडमिशन ओपन है। अगर आपने अभी तक एनरोल नहीं कराया तो आप मेरे साथ geography optional as a subject complete कर सकते हैं। चलिए चर्चा को मैं आगे बढ़ाऊं। सबसे पहले तो खबर पर नजर डालें तो आप पाएंगे कि जैसा मैंने बताया भाई नामीबिया और साथ में यहां पर आप पाएंगे जैसा कि नामीबिया जहां पर 1.4 मिलियन लोग जो है उच्चतम भुखमरी के स्तर पर हैं, ये कंडीशन है। और सेकेंडली कंडीशन आपको दिखाई देगी इवन इन साउथ अफ्रीका, यहां पर भी खाद्य असुरक्षा की स्थिति निर्मित हो चुकी है और इवन नियर अबाउट 68 मिलियन लोग जो है वो सूखे से प्रभावित हैं, ऐसा बताया जा रहा है। और ये जो सूखा है, इस सूखे की शुरुआत वास्तविकता में हुई थी इस वर्ष 2024 से ही, अर्थात 2024 से शुरुआत से ही अफ्रीका में वर्षा का स्तर अपने मिनिमम लेवल पर रहा है और इस कारण अफ्रीका में यह स्थिति निर्मित हुई। लेकिन यहां प्रश्न यह उठता है कि यह स्थिति इतनी विरल कैसे हुई कि हमें वास्तविकता में इस क्षेत्र में मंत्रालय के द्वारा यहां ऑफिशियल वेबसाइट से यह जानकारी दी गई कि लगभग 723 जानवरों का यहां पर योगदान होगा और वो भी जो योगदान है उसमें 30 दरियाई घोड़े, अर्थात ये वो जीव हैं जिनका संरक्षण के लिए कभी यूएन के द्वारा फंड प्रोवाइड करा जा रहा था। 60 भैंसे, साथ ही 50 से ज्यादा इंपाला और 300 zebra, लगभग 83 हाथी और भी सारे जीवों को जिसको संरक्षण दिया गया था नेशनल पार्क में, आज उन्हें किल करा जा रहा है। और किल किस लिए करा जा रहा है? तो वास्तविकता में ताकि इस क्षेत्र में जो मीट है इससे प्रोवाइड करा जा सके लोगों को, ताकि वो जीवित रह सकें कुछ समय, ताकि वर्षा जब तक नहीं हो रही, जब तक खाद्य की आपूर्ति नहीं हो रही, तब तक एटलीस्ट मानवों को जीवित रखा जा सके अफ्रीका में। अब जरा चर्चा करते हैं कि वास्तविकता में ये फेमाइन अर्थात ये सूखा, ये भुखमरी है क्यों अफ्रीका में। तो यहां सबसे पहले मैं बताऊं तो जिम्बाब्वे हो, जाम्बिया हो या मालावी हो, ऐसे कई देशों ने राष्ट्रीय आपात इवन घोषित करा है अपने देश में खाद्यान्न के कारण, भुखमरी के कारण। अगर मैं इसके कारणों की चर्चा करूं तो सबसे मेन और सबसे प्रमुख कारण जो बताया जा रहा है वो कारण बताया जा रहा है अभी अफ्रीका में असर है El-Nino की कंडीशन का। नो डाउट कि यह कंडीशन बीते वर्ष में चेंज हो रही है, लेकिन अभी भी El-Nino का प्रभाव देखा जा रहा है अफ्रीका पर।
जो एक्सपर्ट्स हैं उनका कहना है कि नो डाउट के अफ्रीका में यह पैटर्न समय के साथ चेंज होगा क्योंकि El-Nino धीरे धीरे सक्सेसिव मैनर में जा रहा है। लेकिन वास्तविकता में El-Nino की ये जो कंडीशन है, ये कंडीशन अफ्रीका को अभी तो इस वर्ष तो प्रभावित करती हुई दिख रही है। याद रखिए कि अफ्रीका की ज्यादातर पॉपुलेशन डिपेंड करती है एग्रीकल्चरल जो फूड है उस पर, और El-Nino की कंडीशन अर्थात जो कंडीशन सामान्य से विपरीत होती है, जहां हवाएं प्रशांत महासागर में चलते हुए ऑस्ट्रेलिया की ओर आती हैं, गर्म होकर ऊपर उठती हैं और हिंद महासागर के बीच में गिरती हैं। हिंद महासागर में गिरने पर यह अफ्रीका की ओर प्रसारित होती हैं और वहां होता है रेनफॉल। अर्थात सहज शब्दों में अगर मैं कहूं तो सामान्य कंडीशन जिसे हम कई बार ला नीना कहते हैं, इस कंडीशन में हवाएं चलते हुए हिंद महासागर के बीच में गिरती हैं, जो अफ्रीका, इंडिया तथा पूरे सब कॉन्टिनेंटल एरिया में रेनफॉल कॉज करता है। वहीं जो El-Nino की कंडीशन है, which is extreme condition and opposite condition of La Nina, या मैं कहूं नॉर्मल कंडीशन, जहां पर जो हवाएं हैं बजाय दक्षिण अमेरिका से ऑस्ट्रेलिया की ओर जाने, ये हवाएं जो है वो विपरीत दिशा में अर्थात ऑस्ट्रेलिया से दक्षिण अमेरिका की ओर चलने लगती हैं। चूंकि ये हवाएं विपरीत दिशा में चलती हैं, डियर हिंद महासागर में हाई प्रेशर का निर्माण नहीं होता, हमारा जो मानसून है वो वीक होता है, कई बार दिशा भ्रमित होता है और अफ्रीका जैसे देशों में भीषण अकाल देखने को मिलता है। और ये जो भीषण अकाल है, ये अकाल और भी ज्यादा क्रूशल और भी ज्यादा खतरनाक तब हो जाता है जब इसका सदर्न ऑसिलेशन हो, अर्थात जब ये अकाल जो है, जब ये सूखा जो है अफ्रीका के दक्षिणी भाग को ज्यादा प्रभावित करे। रीजन सिंपल सा है, अफ्रीका के इस भाग में आपको जो मरुस्थल हैं उनका भाग, उनका विस्तार देखने को मिलेगा। पहले ही सूखा क्षेत्र और ऊपर से ये अकाल। कंडीशन भयावह है, विचारणीय है, क्योंकि ये कंडीशन हर वर्ष एक समान नहीं होती। El-Nino एंड ला नीना ये हाईली इफेक्ट होते हैं ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज से। चर्चा का विषय है, जब तक आप इस पर चर्चा नहीं करेंगे, विश्व जगत इस पर चर्चा नहीं करेगा, इसके सॉल्यूशंस हम तक नहीं पहुंचेंगे। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए इंफॉर्मेटिव रहा है। साथ ही आप सभी के लिए जो मैंने स्टार्टिंग में बताया, हमारे जो प्रीमियम बैचेस हैं इसमें एडमिशन ओपन है। अभी अगर आपने एनरोल नहीं कराया तो डियर थर्टी फर्स्ट यानी कि आज की तारीख में आप इन बैचेस में एडमिशन लेने से चूक जाएंगे। इलेवन थाउजेंड का कैश प्राइस, हर वीक थर्टी सेवन टेस्ट, हर टेस्ट में फर्स्ट रैंक लाने वाले अभ्यर्थी को प्रति सप्ताह ग्यारह हजार रुपए का कैश प्राइस दिया जाएगा। साथ ही प्रीलिम्स क्वालिफाई करने पर जो भी फी आपको यहां दिखाई दे रही है that is twenty three thousand nine hundred ninety nine even after applying AKLIVE code.
ये आपको कोड अप्लाई करने के बाद जो फीस पे करनी है ये 100% रिफंडेबल होगी जिस दिन आपका प्री क्वालिफाई होगा और आपका प्री क्वालिफाई होगा। रीजन इसमें इंक्लूडेड है सक्सेस इन प्रीलिम्स के नाम से प्री का अलग से crash course, mains residential programme के तहत आपको सुविधा दी जाएगी निःशुल्क रूप से दिल्ली में रहकर पढ़ाई करने की मेंस के दौरान। इतना ही नहीं, इसमें सिलेक्शन बॉक्स के तहत 18 किताबों का सेट आपके घर तक पहुंचाया जाएगा along with syllabus, diary, notebook, pen and even marker. यानी कि ये कंप्लीट बैच है, इसमें केवल आपको एक बार एनरोल करना है और इसके बाद आपको not even for a pen market जाना होगा। केवल और केवल अपने घर पे अपनी टेबल स्टडी पर, अपनी स्टडी टेबल पर बेसिकली तैयारी करिए और अपने सिलेक्शन को इंश्योर करिए। सो, इस उम्मीद के साथ डियर कि आप सभी सीरियस आईएएस एस्पिरेंट्स को मैं इन बैचेस में देखने वाला हूं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day. Thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.